नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे वीडियो में। आज हम बात करेंगे महिलाओं के बिग बैश लीग 2024 के सातवें मैच के बारे में, जहां Sydney Thunder Women का सामना Hobart Hurricanes वुमेन से होगा। ये match North Sydney Oval, Sydney में खेला जाएगा। हमने महिलाओं के बिग बैश लीग की शानदार शुरुआत देखी है और कई रोमांचक मैच हुए हैं। इस मैच में Sydney Thunder Women अपनी पहली जीत की तलाश में है। दूसरी ओर Hobart Hurricanes वुमेन ने अपने पहले मैच में Sydney Thunder Women को हराकर आत्मविश्वास पाया है और अब वे इस लय को आगे बढ़ाना चाहेंगी। Hobart Hurricanes वुमेन ने पिछले चार मैचों में Sydney Thunder Women को हराया है, जिससे उनकी टीम का आत्मविश्वास और बढ़ गया है। उनका गेंदबाजी आक्रमण पिछले मैच में बेहतरीन रहा और वे इस फॉर्म का लाभ उठाना चाहेंगी। Sydney Thunder के लिए यह मुकाबला मुश्किल भरा होगा, क्योंकि उन्हें अपनी यात्रा को पटरी पर लाना है। देखना दिलचस्प होगा कि क्या वे फॉर्म में लौट पाते हैं। एलीज विलानी अपने टीम के पिछले प्रदर्शन पर गर्व महसूस करेंगी। पिछले मैच में वे अंडरडॉग के रूप में उतरी थीं, लेकिन गेंद के साथ जोरदार प्रदर्शन किया। Sydney Thunder Women के खिलाफ उनका रिकॉर्ड उनके आत्मविश्वास में इजाफा करता है और विलानी चाहेंगी कि उनकी बैटर्स बेहतर प्रदर्शन करें, क्योंकि वे पिछले मैच में थोड़ा ढीला खेलीं। डैनियल व्हाइटहॉज और लिजेल ली पिछले मैच में शीर्ष क्रम में संघर्ष करती नजर आईं। टीम को एक बेहतर शुरुआत की उम्मीद है। निकोला कैरी ने पिछले मैच में मध्य क्रम में एक अहम भूमिका निभाई और वह हीथर ग्राहम और एलिज विलानी के साथ मिलकर रन बनाने की कोशिश करेंगी। च्लो ट्रायन, टाबाठा सैविल और कैथरीन ब्राइस मध्य क्रम में बल्लेबाजी को मजबूत करती हैं। मॉली स्ट्रानो ने पिछले मैच में शानदार गेंदबाजी की और वह नए गेंद का प्रभावी उपयोग करने की कोशिश करेंगी कैथरीन ब्राइस के साथ। उनका आक्रमण मध्य ओवर्स में अच्छा प्रदर्शन किया और टीम को लॉरेन स्मिथ, हीथर ग्राहम और च्लो ट्रायन से अच्छे प्रदर्शन की उम्मीद है। निकोला कैरी इस आक्रमण में विविधता जोड़ती हैं, जिससे यह मजबूत बनता है। फोबे लिचफील्ड अपने टीम के प्रदर्शन से निराश होंगी, क्योंकि उन्होंने अपने सीजन के ओपनर में खराब बल्लेबाजी की थी, जिसमें वे 31 रन से हार गईं। शीर्ष और मध्य क्रम ने टीम को निराश किया। लिचफील्ड चाहेंगी कि उनके खिलाड़ी मजबूती से वापसी करें, क्योंकि वे उसी विपक्षी का सामना कर रही हैं जिसके खिलाफ वे हाल के सत्रों में संघर्ष करती आ रही हैं। चामारी अथापाथु और जॉर्जिया वोल ने पिछले मैच में खराब शुरुआत की थी और टीम को एक बेहतर शुरुआत की उम्मीद है। फोबे लिचफील्ड को मध्य क्रम में आगे बढ़कर रन जोड़ने की जरूरत है, साथ ही ताहलिया विल्सन और जॉर्जिया एडम्स के साथ भी। अगर टॉस की बात करें तो आज के मैच में सिक्का किसके पक्ष में गिरेगा? हमारी 100% मैच भविष्यवाणी के अनुसार इस मैच में toss prediction, toss Sydney Thunder Women toss जीतेगी। टॉस की कोई रिपोर्ट या विश्लेषण नहीं होता है, बस एक अनुमान है। लाइक, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में आपकी विनिंग टीम बताएं।
सैमंथा बेट्स और शबनिम इस्माइल ने पिछले मैच में अच्छी गेंदबाजी की और टीम को उनसे नए गेंद के साथ अच्छे प्रदर्शन की उम्मीद है। हैना डार्लिंगटन और चामारी अथापाथु का मध्य ओवर्स में प्रदर्शन महत्वपूर्ण होगा। अब बात करते हैं पिच रिपोर्ट की। नॉर्थ सिडनी ओवल एक छोटी मैदान है और यहाँ बल्लेबाजों को रन बनाने में मजा आता है। मैदान के चारों ओर छोटे बाउंड्री बल्लेबाजों को खुलकर खेलने की अनुमति देते हैं। तेज गेंदबाजों को शुरुआत में सहायता मिलती है, लेकिन स्पिनर्स को पिछले मैचों में प्रभाव डालने में मुश्किल हुई है। Match report is Hobart Hurricanes women ये मैच जीतेगी। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का मैच प्रिडिक्शन। हमें उम्मीद है कि ये मैच रोमांचक रहेगा और दोनों टीमों के बीच शानदार प्रतिस्पर्धा देखने को मिलेगी।
बैक टू बैक पास होती जा रही है। हमारी मैच भविष्यवाणी जानने के लिए हमारे टेलीग्राम लिंक से कनेक्ट होना है। वो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए टेलीग्राम लिंक पर क्लिक करके हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं।